Hello friends, welcome to our YouTube channel Management Talks. आज इस वीडियो में हम बात करेंगे International business के अप्रोच के बारे में। Basically there are four international business approach. First, ethnocentric approach. Ethnocentric approach में कंपनी अपनी सारी पॉलिसीज, डिसीजंस होम कंट्री से करती है, यानी कि कंपनी जिस कंट्री की है उस कंपनी के हेडक्वार्टर से होता है। यहाँ हम एग्जांपल ले सकते हैं निसान कार का। निसान जो एक जापानीज कंपनी है और वो अपने सारे के सारे डिसीजन जापान कंट्री से ही लेती है और उन्हीं के कंज्यूमर को ध्यान में रखते हुए लेती है। हम यहाँ इंडियन एग्जांपल भी ले सकते हैं, जैसे कि हल्दीराम या फिर अमूल। हल्दीराम एंड अमूल अपनी सारी की सारी प्रोडक्ट इंडियन कंज्यूमर को ध्यान में रखते हुए बनाते हैं और इसी तरह से पूरी दुनिया में बेचते हैं। सो इसे इथनोसेंट्रिक अप्रोच कहते हैं। Second is polycentric approach. Polycentric approach में कंपनी अपनी सारी की सारी strategies, product development, marketing campaign country wise अलग अलग रहती है। हम यहाँ एग्जांपल ले सकते हैं मैकडी का। यू एस ए में हैमबर्गर सबसे ज़्यादा बिकता है मैकडी का, लेकिन उन्होंने इंडिया में ये लॉन्च नहीं किया। क्यों? क्योंकि इंडियन कंज्यूमर का टेस्ट अलग है। सो इंडियन कंज्यूमर के लिए मैकडी ने लॉन्च किया आलू टिक्की बर्गर। सो ये पॉलीसेंट्रिक अप्रोच है। Third is regiocentric approach. Regiocentric approach में कंपनी अपने डिसीजंस, पॉलिसीज सब रीजियन वाइज अलग अलग रखती है, क्योंकि रीजियन के कल्चरल बैकग्राउंड और पॉलिटिकल बैकग्राउंड सेम रहते हैं। यहाँ हम एग्जांपल ले सकते हैं कॉस्मेटिक इंडस्ट्रीज़ का। कॉस्मेटिक कंपनीज अपनी सारी की सारी प्रोडक्ट को इंडिया, पाकिस्तान एंड बांग्लादेश में सेम तरीके से ही प्रेजेंट करती है, क्योंकि यहाँ का बैकग्राउंड सेम है। Fourth and last is geocentric approach. Geocentric approach में कंपनी पूरी दुनिया के कंज्यूमर को ध्यान में रखते हुए अपनी पॉलिसीज एंड स्ट्रेटेजीज बनाती है। इवन अपने प्रोडक्ट भी पूरी दुनिया के कंज्यूमर को ध्यान में रखते हुए ही बनाते हैं। जैसे कि माइक्रोसॉफ्ट। माइक्रोसॉफ्ट के सारे प्रोग्राम वर्ड, एक्सेस, पावर पॉइंट सब पूरी दुनिया के कंज्यूमर की नीड्स के मुताबिक बनते हैं, ना कि सिर्फ अमेरिका का कंज्यूमर की नीड्स के मुताबिक। सो इसे जियोसेंट्रिक अप्रोच कह सकते हैं। तो ये थे इंटरनेशनल बिजनेस के चार अप्रोच। जल्दी से समराइज करते हुए, फर्स्ट अप्रोच इथनोसेंट्रिक अप्रोच, जहां होम कंट्री यानी कि डोमेस्टिक मार्केट के अनुसार पूरी इंटरनेशनल मार्केट में ट्रेड होता है। Second polycentric approach, country wise अलग अलग मार्केटिंग स्ट्रेटेजी यूज होती है। Third is regiocentric, region wise अलग अलग मार्केटिंग स्ट्रेटेजी यूज होती है। And fourth is geocentric approach, जिसमें पूरी दुनिया के लिए सेम मार्केटिंग स्ट्रेटेजी होती है, जिसमें पूरी दुनिया के कंज्यूमर को ध्यान में रखा जाता है। तो आशा करते हैं आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। और ऐसे इन्फॉर्मेटिव वीडियोस देखने के लिए बेल आइकन ज़रूर दबाइए।